Good morning my dear friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने यहाँ पर का जो अपने टेरिस का सेटअप नया तैयार किया था, इसका थोड़ा सा व्यू कल मैंने दिखाया था और इस सेटअप का पूरा व्यू जो है नेक्स्ट डे आएगा। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा फ्रेंड्स। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो फ्रेंड्स summerseason है और summerseason में मार्च का महीना है, तो अभी हमें जो है प्लांट कौन-कौन से शॉपिंग करने चाहिए। summerseason के बहुत सारे Flowering plant आते हैं, तो आज मैंने भी कुछ शॉपिंग की है। तो आज शॉपिंग का ही वीडियो है, कौन-कौन से प्लांट मैंने summerseason के लिए परचेज़ किए हैं आज यही वीडियो में दिखाऊंगी। और देखिए मेरे हिबिस्कस के फ्लावर्स कितने खूबसूरत बहुत अच्छे से खिल रहे हैं। हाइब्रिड हिबिस्कस भी इस समय जो है आप नर्सरी से ला सकते हैं, बहुत प्यारे प्यारे कलर्स आए हैं और पूना वैरायटी के भी हिबिस्कस अभी मिल रहे हैं इस समय। और नर्सरी में तो बहुत सारे प्लांट आए हैं, ख़ास तौर पे अडेनियम के। अडेनियम के बहुत प्यारे प्यारे कलर्स आए हैं, लेकिन मैंने अडेनियम के प्लांट जो है बहुत ज़्यादा मुझे कॉस्टली लगे, इस वजह से मैं नहीं ख़रीद पाई। और मैं सोच रही हूँ कि मैं ऑनलाइन मंगाऊँगी, क्योंकि एडेनियम के जो प्लांट है वो टू फिफ्टी सिक्सटी ऐसे एक एक प्लांट मिल रहे थे, तो मुझे ज़्यादा कॉस्टली लगे। और देखिए यहाँ पर इस तरह से मैंने कुछ कटिंग भी लगाई है, उनकी भी अपडेट थोड़ी सी दिखाते चलती हूँ आप लोगों को। और जब हम नया सेटअप तैयार करते हैं फ्रेंड्स तो काफ़ी खूबसूरत लगता है गार्डन जो है, बहुत ही सुंदर लगता है। मेहनत ज़रूर लगती है, लेकिन जब हम सारी मेहनत कर लेते हैं उसके बाद जब अपने गार्डन को देखते हैं ना, तो सारी मेहनत हम भूल जाते हैं, बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो टेरिस का ये सिरा तो मैंने बहुत अच्छे से अभी सेटअप नया तैयार कर लिया है और यहाँ पर धूप नहीं आती है। ऊपर में मैंने जो है कुछ इंतज़ाम किया है छाया लाने के लिए, क्योंकि मेरे सारे इंडोर प्लांट यहाँ पर हैं। और टेरिस का दूसरा सिरा जो है जहाँ पर डायरेक्ट सनलाइट आती है, वहाँ मुझे ग्रीन नेट लगाने हैं, लेकिन हमारे यहाँ जो है छत्तीसगढ़ में अभी दो तीन दिन लगातार बारिश हुई थी, इसके वजह से मौसम थोड़ा अभी ठीक ठाक है, अभी ग्रीन नेट की ज़रूरत महसूस नहीं हो रही है। तो देखिए कुछ और भी इंडोर प्लांट है, इसकी पत्तियाँ मुझे बहुत पसंद आती है और इसकी मैंने छोटी-छोटी कटिंग अभी और भी लगाई है, मैंने और भी कटिंग लेकर आई थी मैं, लगभग आठ से दस प्लांट। और जब ये सारे प्लांट तैयार हो जाएंगे तो गार्डन मेरा बहुत खूबसूरत लगेगा। और मेरी कोशिश भी है summerseason में मैं अपने गार्डन को इंडोर प्लांट से ज़्यादातर सजाऊं और Flowering plant भी मैं लेकर आऊँगी। तो अभी मैंने कौन-कौन से Flowering plant लाए हैं, साथ ही अमरूद के देखिए इसमें फ्लावर आए हैं बहुत ही खूबसूरत वाइट कलर के, और पता नहीं अमरूद इसमें कितने बड़े-बड़े साइज़ के आएंगे। हिबिस्कस जितने भी मैंने प्रूनिंग की थी सबकी देखिए इस तरह की अपडेट है। इसमें मुझे फंगीसाइड का स्प्रे करना पड़ेगा क्योंकि पत्तियां मड़ोर की समस्या हो रही है, पत्तियां कर्ल होने लगी हैं। और कुछ डहलिया के प्लांट मैंने लाए थे उसमें कुछ ख़राब हो गए। तो अभी विंटर के जितने भी प्लांट हैं आप बिल्कुल मत खरीदिए। नर्सरी यदि आप जाते हैं तो summerseason के ही प्लांट लेकर आएँ आप। और नर्सरी में आपको इस समय कौन-कौन से प्लांट खरीदने चाहिए इस पर भी मैंने अभी दो तीन दिन पहले वीडियो डाला है, मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। और देखिए ये है कोलियस, और कोलियस के फ्लावर बिल्कुल जैसे बर्फ़ गिरा हो उस तरह से दिख रहा है।
बहुत ही खूबसूरत इसके फ्लावर्स भी लगते हैं। और ऐसा जैसे बर्फ़ की बारिश हुई हो और पत्तियों में और फूलों में जो है बर्फ़ जम गया होगा, इस तरह से दिख रहा है। तो चलिए अपने टॉपिक पर आते हैं फ्रेंड्स, और मैं दिखाती हूँ कि मैंने कौन कौन से प्लांट लिए हैं और लाते लाते आज मुझे जो है शाम भी हो गई है और वीडियो भी शूट करना था क्योंकि मैंने तुरंत जो है सारे प्लांट मैं लेकर आई थी और टेरिस पे रखा था। इस वजह से मैंने सोचा चलिए आप लोग से मैं अपने सारे प्लांट जो हैं वो अभी शेयर कर देती हूँ। गार्डन के कुछ विंटर के प्लांट मेरे अभी बहुत अच्छे से चल रहे हैं। गुलाब की कुछ की ग्रोथ अच्छी है और कुछ की तो बहुत ज़्यादा ख़राब है तो उसका ट्रीटमेंट मैं अभी कर रही हूँ धीरे धीरे से। और इस तरह के मेरे गार्डन हैं और एमरलस लिली के बहुत सारे प्लांट मैंने डिवाइड करके बहुत सारे पॉट जो तैयार किए थे, उनकी भी अपडेट अच्छी है इस समय। तो संडे अपडेट में सारा व्यू दिखाऊँगी क्या क्या मेरे गार्डन में चल रहा है और कैसे मेरे गार्डन की हालात हैं। तो देखिए शाम हो गई है, लाइट भी मैंने जला ली है टेरिस की क्योंकि थोड़ा अंधेला सा लग रहा है। और ये मेरे सारे प्लांट है देखिए, तो ये सारे summerseason के ही प्लांट है और मैं काफ़ी दिनों से मैंने ये प्लांट अपने गार्डन में ऐड नहीं किया था, ऐड करना चाह रही थी लेकिन ऐड नहीं कर पाई थी। तो देखिए ये वाला प्लांट मैंने कभी अपने गार्डन में नहीं लाया था, तो मैंने फर्स्ट टाइम लाया है। ये है गुमफेरना का प्लांट, देखिए पिंक कलर के हैं इसमें और ग्रोथ तो काफ़ी अच्छी है। देखिए ये पिंक कलर का है, रानी कलर का, और बहुत ही खूबसूरत है। तो गोमफेरना के प्लांट, इसे हमारे छत्तीसगढ़ में फ्रेंड्स सुपारी फूल भी कहते हैं। इसमें बहुत सारे कलर्स आपको मिल जाएंगे, ऑरेंज कलर और वाइट कलर, गाजरी कलर, पर्पल कलर, आजकल बहुत सारे कलर्स आ गए हैं। तो इसके प्लांट काफ़ी अच्छे बूसी लगे मुझे और ये प्लांट मुझे पड़ा है ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का। तो मैंने लिया है दो तीन प्लांट और दो तीन प्लांट नहीं है, लगभग पाँच छः प्लांट है मेरे पास। तो गोमफेरना के मैंने छः प्लांट लिए हैं। कलर जब इसमें आएंगे तब पता चलेगा कौन कौन से कलर के हैं और काफ़ी अच्छे हेल्दी लगे मुझे ये प्लांट, इस वजह से मैंने ये ले लिया। और देखिए इस तरह से हैं और ब्रांच भी काफ़ी अच्छी है। जब भी आप नर्सरी से कोई प्लांट परचेज़ करते हैं ना तो हमेशा ध्यान दीजिएगा सिंगल ब्रांच ना हो, तीन चार ब्रांच हो। और ये जो सारे प्लांट है वो सूरजमुखी के हैं, तो कुछ डार्क वैरायटी वाले हैं और कुछ लॉन्ग वैरायटी वाले हैं। कुछ में भैया ने कहा है कि छोटे फ्लावर्स आएंगे और कुछ में बड़े फ्लावर्स आएंगे। तो सूरजमुखी के मैंने लगभग नौ प्लांट लिए हैं और नौ नहीं दस प्लांट लिए हैं और दस प्लांट में कुछ छोटे फ्लावर्स वाले हैं और कुछ बड़े फ्लावर्स वाले हैं। तो summerseason के उनके यहाँ मुझे यही प्लांट मिले और विनका वगैरह तो मैं लेकर नहीं आई हूँ क्योंकि विनका की हालत अच्छी नहीं थी। और ये मैंने घर पर ही तैयार किया है कोलियस का प्लांट देखिए, और यहीं रखा था तो मेरे बेटे ने रख दिया तो मैंने आप लोगों को दिखा दिया। तो कोलियस की कटिंग तो आप घर पर भी तैयार कर सकते हैं। और देखिए मैंने कटिंग से तैयार किया है, ये है।
थम्बर्गिया का प्लांट और ये भी बहुत अच्छे से ग्रो हो गया है। तो बहुत सारे प्लांट हैं जिनको आप घर पर तैयार कर सकते हैं फ्रेंड्स। हर वीडियो में आप लोग को यही सजेस्ट करती हूँ कि जो कटिंग से लगने वाले प्लांट हैं, उनको आप घर पर ही तैयार करें। बार बार नर्सरी से परचेस करने से पैसे भी जाते हैं तो क्यों ना हम घर पर ही कटिंग तैयार करें। और इससे हमारे एक्सपीरियंस भी बढ़ेगा कि किस तरह से हम कटिंग लगाएँ और क्या क्या गलतियाँ हमसे कटिंग लगाने में होती है। तो इतने सारे प्लांट मैंने आज लेकर आए हैं तो आप लोग बताइएगा ज़रूर मेरे प्लांट कैसे लगे। अब रात का टाइम है तो उतने अच्छे से तो शायद नहीं दिख रहा है। अगर मॉर्निंग में मैं वीडियो शूट करती तो शायद अच्छा, ज़्यादा अच्छा लगता। तो इस तरह के अभी प्लांट आप ला सकते हैं, विनका के ला सकते हैं, गोमफेरना है, सूरजमुखी के प्लांट है, जीनिया है, बहुत सारे और ख़ास तौर पे हिबिस्कस के प्लांट ज़रूर लेकर आएँ आप। हिबिस्कस के बहुत प्यारे प्यारे कलर्स आए हैं। मेरे पास जो कलर है वही मुझे दिखे, इस नाम से मैं लेकर नहीं आई। तो ये मेरी छोटी सी शॉपिंग है। धीरे धीरे summerseason के जो प्लांट मुझे मिलते जाएँगे मैं ऐड करूँगी। और ये मेरा गार्डन है, देखिए रात हो गया है और इस तरह के हालात हैं गार्डन के। तो आपको सफाई तो दिख ही रही होगी क्योंकि मैंने बहुत मेहनत किया है और सारे प्लांट को मैंने जो है साफ़ सफाई बहुत मेहनत लगी है मुझे, तीन चार दिन से मैं मेहनत कर रही हूँ। तो आशा करती हूँ फ्रेंड्स आज का वीडियो ज़रूर आपको अच्छा लगा होगा। आज की वीडियो अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। गार्डनिंग से रिलेटेड वीडियो बनाती हूँ तो मेरे चैनल पर जाकर आप देख सकते हैं। मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं आप। इंस्टाग्राम आईडी मैं अपने हर वीडियो में लिंक पे देती हूँ, तो आप डिस्क्रिप्शन पे देख सकते हैं इंस्टा का आईडी मेरा क्या है और वहाँ पर भी मुझे ज़रूर फॉलो करें। तो इस तरह के कुछ हैंगिंग बास्केट्स भी अभी इस समय लगाएं। summerseason का कुछ और भी बात बता देती हूँ आपको। चलिए, summerseason में आप हैंगिंग बास्केट ज़रूर तैयार कीजिए। मैंने बहुत सारे हैंगिंग बास्केट अपने घर पर ही तैयार किया है। आप लोग भी अभी हैंगिंग बास्केट तैयार कर सकते हैं। और यदि आपको समझ में नहीं आ रहा है कि हमको कौन-कौन से हैंगिंग बास्केट लगाना चाहिए, कौन-कौन से प्लांट, उस पर मैंने दो दिन पहले अभी वीडियो डाला है कि कौन-कौन से हैंगिंग बास्केट इंडोर है, आउटडोर है। तो मेरे चैनल पर जाकर ज़रूर विजिट करिए और हैंगिंग बास्केट ज़रूर लगाइए। और ये देखिए चंपा का summerseason का बेस्ट Flowering plant कितना खूबसूरत है। दो प्लांट है मेरे पास, एक पिंक वाला और एक ये वाला। तो फिर मिलती हूँ फ्रेंड्स, बाय बाय।